ये वाव पावागढ़ में आई है और जब भी आप पावागढ़ घूमने के लिए आए तो यहाँ पर ज़रूर आना, क्योंकि यहाँ पर आने का रास्ता भी आपको मैं दिखाने वाला हूँ और बहुत सारी पुरानी चीज़ों को देखने का मज़ा कुछ और होता ही है। और यहाँ पर हर एक साल किसी की मौत हो जाती है और इस वाव में पानी कभी ख़त्म ही नहीं होता और इक्कीसवीं सदी में बनी गई ये वाव है और गेबनशा ने इसको बनाया गया था। हे गाइस गुड मॉर्निंग, तो कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप फाइन हो गए, बहुत बड़े गए, बहुत मस्त हो गए। तो गाइस आज हम जाने वाले हैं पावागढ़ और पावागढ़ में एक हाइड प्लेस है जो कि बहुत साल पुरानी वाव है, वो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो बीच जंगलों में आई हुई है, तो कहाँ से जाए और उसकी क्या कहानी है और 2024 में उसका क्या हाल चाल है, वो सब कुछ इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ और सुनाने भी वाला हूँ। तो बने रहे वीडियो पे, तो वीडियो एंड तक देखना, तब जाकर आपको पता चलेगा, ठीक है। तो यहाँ से हम चलते हैं पावागढ़ हिल स्टेशन के पास। तो यहाँ पर हम फाइनली पहुँच चुके हैं पावागढ़ और ये है हालोल कालोल का हाईवे और ये जैन धर्मशाला और यहाँ पर ये हाईवे जाता है जो कि पावागढ़ जाता है। और यहाँ हमें पावागढ़ नहीं जाना, हमें यहाँ पर जाना है। यहाँ पर एक रास्ता है, सुनसान हाईवे है और यहाँ पर होटल हंसराज है और साइड में यहाँ पर रास्ता है, तो इसी रास्ते से हमें आगे जाना है, ठीक है। तो यहाँ हमारी बाइक लेकर हम जाती है, हम दो फ्रेंड है। तो आप यहाँ पर आए तो अकेले अकेले मत आना, ठीक है, आपको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, क्योंकि यार ये जंगलों में है और यहाँ पर अकेले आना मनाही है, मैं कहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से हम चलते हैं वाव देखने के लिए। तो साइड में यहाँ पर आप देख सकते हो दो लंबी लंबी दीवार है और दीवार के बीच में एक आरसीसी हाईवे है और यहाँ पर जाता है जो कि बहुत ही नज़दीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर कोई फैक्ट्री है और यहाँ पर एक रास्ता है जो कि खूनिया महादेव के पास जाता है ये रास्ता, यहाँ से यहाँ से आप जा सकते हो। वाव की बात तो दूर की बात है, यहाँ पर तो रास्ता ही खंडित हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो खंडित ही रास्ता है और यहाँ पर बोर्ड लगा के रखा है, परिक्रमा का रास्ता है यहाँ पर साइड में, ठीक है। तो यहाँ से हम आगे चलते हैं वाव देखने के लिए। तो यहाँ पर प्रवेश द्वार है जो कि अभी टूट चुका है और यहाँ से एंट्री होती है। और यहाँ पर आप देख सकते हो साइड में यहाँ पर अवशेष रखे गए हैं जो कि टूट चुके हैं, यहाँ पर रखे गए हैं। और यहाँ पर सारा का सारा कचरा ही कचरा है और कुछ आपको दिखाई नहीं देता होगा। और यहाँ पर बोर्ड लगा के रखा है गेबनशाह की वाव चांपानेर ऐसा, तो आप पढ़ लेना, ये गुजराती में है और ये इंग्लिश में है, आप पढ़ लेना, ठीक है। तो यहाँ से हम चलते हैं वाव देखने के लिए। तो ये बीच जंगलों में है और सुनसान है, यहाँ पर कोई भी नहीं है। यहाँ पर शेर भी आ सकती है, यार बहुत कुछ आ सकता है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आए तो सोच समझ कर आना, जो कि जो जो पार्ट यहाँ पर टूट चुके हैं तो यहाँ पर रखे गए हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो कितना सारा कचरा है, कचरा ही कचरा है और कुछ आपको दिखाई नहीं देता होगा। इस वाव का बहुत ही बुरा हाल है और ये कभी भी टूट भी सकती है। और बारिश के टाइम यहाँ पर मत आना, क्योंकि यहाँ पर कीचड़ ही कीचड़ होगा और कुछ नहीं होगा।
और जो जो चीज़ यहाँ पर टूट चुकी है वो साइड में यहाँ पर रखी गई है, जो कि पत्थर के जैसा आपको दिखाई देता होगा। बहुत सारे पत्थर है ऐसा लगता है, लेकिन नहीं, यहाँ पर जो जो चीज़ें टूट चुकी है वो साइड में रखी गई है। और यहाँ पर ट्री भी है। दोस्तों पास का व्यू आप देख सकते हो। 16वीं सदी में एक सूफी संत फकीर था जिसका नाम गेबन शाह था, उसका नाम की ये वाव है। और पावागढ़ जाने से पहले लोग यहाँ पर पानी पीने के लिए आते थे और यहाँ पर पानी पी के पावागढ़ जाते थे, लेकिन अभी के टाइम यहाँ पर कोई भी पानी पीने के लिए नहीं आता, क्योंकि आसपास बहुत सारे कुएं भी हो चुके हैं, इसलिए यहाँ पर कोई पानी पीने के लिए नहीं आता। और यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर टूटे फूटे या अवशेष है और यहाँ पर वाव है, जो कि यहाँ पर पानी कभी ख़त्म ही नहीं होता, ऐसी खासियत है इस वाव की। तो आपको अंदर का भी व्यू आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, जितना दिखाई सके उतना मैं आपको दिखाने का कोशिश करूँगा। यहाँ पर बहुत सारे ट्री है, इसलिए आपको नहीं दिखाई देता, क्योंकि ये बहुत सारी पुरानी है, इसलिए खंडित भी हो चुकी है और इसका बहुत ही बुरा हाल है यार, क्या करे यार, मेरे को देखा भी नहीं जाता। यहाँ पर आप पानी भी देख सकते हो। फोर फाइव मंजिल की ये वाव है और आपको अंदर जाके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर ये जो कंपनी है, जो कि यहाँ पर बहुत सारा काम चालू है, जो कि उसका आवाज़ आपको सुनाई देता होगा, लेकिन मेरे को बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब करता है। तो आपको अंदर जाके आपको दिखाता हूँ वाव का अंदर का नज़ारा कैसा है, ठीक है। तो यहाँ से हम चलते हैं, मेरे साथ तो कोई भी नहीं है यार। और यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर बहुत सारी ट्री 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 है और कुछ नहीं दिखाई देता। और यहाँ पर बंदर भी थे, लेकिन अभी नहीं है यार। तो आप यहाँ पर आए तो बंदर से सावधान रहना, क्योंकि आपको कभी भी काट भी सकते हैं। इसलिए आपको मैं कहता हूँ कि बंदर को आप सोच समझ कर छेड़छाड़ी करना। यहाँ पर वीडियो शूट करना भी अलाउड नहीं है, लेकिन मैं छुप छुप कर वीडियो शूट करता हूँ। तो आप सिनेमैटिक शॉट का एंजॉय करिए। एक वक्त पे ये लोगों की प्यास बुझाती थी, लेकिन अभी के वक्त पे आप देख सकते हो, आपको देखकर आंख में आंसू आ जाएंगे, इसका ऐसा हाल है। यहाँ पर आप देख सकते हो कितना सारा कचरा ही कचरा है और कुछ आपको दिखाई नहीं देता होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो और अंदर भी आप देख सकते हो। और यहाँ पर ऐसा कहा जाता है कि हर एक साल यहाँ पर किसी की मौत हो जाती है। तो आप आए तो यार सोच समझ कर आना, ये आपके लिए वार्निंग है मेरे तरफ से। और यहाँ पर सीढ़ियाँ भी बहुत टूट चुकी है, तो सोच समझ कर अंदर जाना। और यहाँ पर बहुत सारा कचरा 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 है और कुछ नहीं है। और यहाँ पर देख सकते हो आपको पानी देखने को मिलेगा, लेकिन आपको बहुत ही ज़्यादा आगे जाना पड़ेगा। लेकिन आगे जाने के लिए आपको रिस्क लेना पड़ेगा, तो आप सोच समझ कर रिस्क लेना। लेकिन मैं तो ले लेता हूँ क्योंकि मेरे को डर नहीं लगता यार। लेकिन मैं तो अंदर जाके आपको दिखाने वाला हूँ कैसा उसका हाल चाल है, ठीक है। तो मैं तो अंदर पहुँच चुका हूँ और, और भी अंदर में जाने वाला हूँ, लेकिन सीढ़ियों का बहुत ही बुरा हाल है यार। और यहाँ पर मैं अकेला अकेला, आप देख सकते हो सुनसान है, मेरे साथ कोई भी नहीं है यार। फिर भी मैं वीडियो शूट करता हूँ यार, मेरे को ऐसा डर नहीं लगता यार ऐसी लोकेशन पे। लेकिन मैं तो कुछ कुछ बोलता हूँ और कुछ कुछ खाता भी हूँ, लेकिन मैं तो लिपसिंग करने वाला हूँ घर पे जाके इस वीडियो को। तो सब्सक्राइब करो और लाइक करो। Bye bye, tata.